Assalamu alaikum. Welcome back to my YouTube channel. Today we are going to discuss what is genomics and its major types. Genomics एक पर्सन में जितने भी जीन्स होती हैं ना, जितने भी वो ग्रुप्स में डिवाइडेड होती हैं, उन सब की कंप्लीट स्टडी को हम कहते हैं genomics. सो जीनोमिक की डेफिनेशन क्या हुई? The study of complete set of DNA including all genes in a person or other organism. यानी जिस भी ऑर्गेनिज्म को हम स्टडी कर रहे हैं उसमें जितना डीएनए है उसकी स्टडी को हम क्या कहेंगे? Genomics. अच्छा, अब हर ऑर्गेनिज्म में ना एक कंप्लीट कॉपी मौजूद होती है जीनोम की। जीनोम में वो सारी इंफॉर्मेशन होती हैं जो एक पर्सन को कि उसने किस तरह डेवलप करना है, उसकी ग्रोथ कितनी होनी है, उसकी हाइट कितनी होनी है, उसका आई कलर क्या होगा, ये सारी इंफॉर्मेशन कहाँ पे स्टोर होती है? उसकी जीन्स में। और जब हम जीनोम को स्टडी कर लेते हैं तो हमें पता चल जाता है कि जीन्स आपस में इंटरेक्ट कैसे करती हैं, यानी इंटरेक्शंस कैसे होते हैं, इन्वायरमेंट के साथ उनके इंटरेक्शंस कैसे होते हैं, और ये जो डिजीज़, जेनेटिक डिजीज़ हो जाती हैं ये किस तरह स्प्रेड होती हैं। इस तरह हम क्या कर सकते हैं, जब हमें कॉज पता चल जाता है कि फ़लाँ डिजीज़ जो है वो तब होगी जब फ़लाँ जीन में चेंज आएगा, तो हम क्या करते हैं, उस जीन को मैनिपुलेट कर लेते हैं, जिसे हम जीन थेरापी कहते हैं। इस तरह हम उस जीन को, उस डिजीज़ को कंट्रोल कर सकते हैं। सो genomics की स्टडी से हमारे पास नए तरीके आ जाते हैं किसी डिजीज़ को डायग्नोज करने के, उसके बाद उसकी ट्रीटमेंट के, और प्रिकॉशनरी मेजर्स भी हम अडॉप्ट कर सकते हैं बाय स्टडिंग genomics, क्योंकि हमें पता है कि अगर फ़लाँ सब्सटेंस हम यूज़ करेंगे तो ये फ़लाँ जीन को इफ़ेक्ट कर सकता है। सो हम प्रिकॉशनरी मेजर्स में जो हार्मफुल या टॉक्सिक चीज़ें होती हैं उनसे दूर हो जाते हैं। अब genomics बेसिकली दो तरह का है, structural genomics and functional genomics. Structural genomics में हम क्या करते हैं, नाम इंडिकेट कर रहा है कि इसमें हम जीन्स का स्ट्रक्चर देखते हैं, इसमें हम जीन्स की मैपिंग करते हैं कि फ़लाँ जीन फ़लाँ लोकेशन पे मौजूद है, क्रोमोसोम नंबर 19 पे ये वाली जीन मौजूद है और कौन से उसके टिप पे मौजूद है, सेंटर में मौजूद है, ये सारी हम जो है ये स्ट्रक्चरल genomics में स्टडी करते हैं। इसके साथ साथ जीनोम एनोटेशन करते हैं और कंपैरिजन करते हैं। जीनोम एनोटेशन में हम क्या करते हैं कि हम आइडेंटिफाई करते हैं, यानी कंप्लीट डिटेल कि एक जीन कौन से क्रोमोसोम पे लोकेट करती है, उसकी लोकेशन कहाँ पे है। फिर हम कंपैरिजन करते हैं कि फ़लाँ जीन और क्रोमोसोम नंबर 18 की जीन्स और 19 की जीन्स में क्या डिफरेंस है, ठीक है। ये सारी चीज़ें हम किस में स्टडी करते हैं, स्ट्रक्चरल genomics में। जबकि Functional genomics नाम क्या इंडिकेट कर रहा है कि इसमें हम किस पे फोकस करते हैं, जीन फंक्शन पे। और हम क्या किस तरीके से हम जीन फंक्शन पे फोकस करते हैं, by using high throughput approaches. अब ये हाई थ्रोपुट अप्रोचेस कौन सी हैं कि जिसमें हम सारे जीनोम को एट ए टाइम स्टडी करते हैं, यानी हम सिर्फ सिंगल जीन पिक नहीं करते बल्कि हम क्रोमोसोम नंबर वन से एंड तक सारे जीन्स को सिमल्टेनियसली स्टडी कर रहे होते हैं। तो यही डिफरेंस है genomics में और मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में कि मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में हम बेसिकली फोकस करते हैं एक जीन पे, जबकि genomics में हम जो है वो फोकस करते हैं simultaneously complete set of genes में।
अब हम ना बेसिकली देख रहे हैं कि ये हाई थ्रोपुट तकनीक्स में हम एनालिसिस कैसे कर सकते हैं, ये तकनीक्स हैं कौन कौन सी, ये सारी चीज़ें आती हैं Functional genomics में। अब हाई थ्रोपुट एनालिसिस जो है ना, ये सारी जीन्स एक्सप्रेस जो है ना बताता है हमें सारी जीन्स के फंक्शंस के बारे में सिमल्टेनियसली। और इस चीज़ को हम क्या कहते हैं, ट्रांसक्रिप्टोम एनालिसिस, ठीक है। और ट्रांसक्रिप्टोम एनालिसिस का वर्ड हम तब भी यूज़ करते हैं जब हम full set of RNA molecules जो है ना एक सेल जो प्रोड्यूस करता है, जितने भी आरएनए मॉलिक्यूल्स, उन सब की स्टडी को भी हम ट्रांसक्रिप्टोम एनालिसिस में ऐड करते हैं। बेसिकली अभी तक सिर्फ जो प्रैक्टिस में है वो सिर्फ मैसेंजर आरएनए का ट्रांसक्रिप्टोम एनालिसिस, ट्रांसक्रिप्टोम स्टडीज़ जो हैं वो की जा चुकी हैं। ट्रांसक्रिप्टोम एनालिसिस का काम क्या होता है कि ये हमें बताता है जीन्स किस तरह काम करती हैं, मेटाबॉलिक, रेगुलेटरी और सिग्नलिंग पाथवेज कैसे कैसे होते हैं और किस तरीके से ये पाथवेज वर्क करते हैं, इनका फ्लो चार्ट वगैरह क्या होता है, पैटर्न्स क्या होते हैं co expressed and co regulated genes के। यानी ऐसा होता है ना कि फॉर एग्जांपल एक जीन एक्टिव है तो हो सकता है किसी और क्रोमोसोम्स पे उसी टाइम में उस जीन के एक्टिव होने से दूसरी जीन भी एक्टिव हो जाए, यानी ये को रेगुलेटेड जीन्स होंगी जो मिल के काम करती हैं, ठीक है। और इन शॉर्ट जो Functional genomics है वो हमारी हेल्प करती है कि हम स्टडी कर सकें फंक्शंस, ठीक है, जीन्स के। जबकि स्ट्रक्चरल किसके साथ डील करती थी, मैपिंग के। अब ज़रा इनका एक ओवरव्यू ले लेते हैं जल्दी जल्दी से। स्ट्रक्चरल genomics में हम क्या करते हैं, sequencing and mapping of genes, physical nature हमें पता चल जाती है जीनोम की, हाई रेजोल्यूशन मैप्स बना लेते हैं, कंप्लीट सेट जीन्स का पता चल जाता है, और थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर्स जो प्रोटीन्स बनती हैं ना उन जीन्स से वो हमें पता चल जाती हैं। Functional genomics में क्या होता है, expression and function of genome, expression of all genes, determination of when and where particular genes are expressed. यानी फॉर एग्जांपल एक जीन जो है वो एक्टिव कब होगी, एक जीन जो है वो तब एक्टिव होगी फॉर एग्जांपल जब प्यूबर्टी आएगी। इस तरह हमें जीन्स की स्टडी से पता चल जाता है उनका एक्टिवेशन टाइम। इसके अलावा हम स्पेसिफिक जीन का फंक्शन भी स्टडी कर सकते हैं, यानी हमने एक जीन में म्यूटेशन ले आई, अब हम देखेंगे कि उस ऑर्गेनिज्म में क्या चेंज आता है उस जीन की म्यूटेशन से। इसके अलावा हम इंटरेक्शंस देख सकते हैं प्रोटीन्स की दूसरे मॉलिक्यूल्स के साथ। सो ये था difference basically structural and functional genomics में।